Hello Friends, मैं राकेश, R1 Technology में आपका स्वागत है तो चलिए जानते हैं, रीडेम कोड होता क्या है और इसे यूज कैसे करते हैं जब भी हम किसी एप्स को प्लेयर स्टोर से डाउनलोड करते हैं जिसमें कुछ फीचर्स हमें मुप्त में दिया जाता है और कुछ फीचर्स के लिए में कुछ पैसे पेड करना होता है पैसे पेड करने की प्रिक्रिया कुछ इस तरह होते हैं जैसे कि क्रेडिट कार्ड, डेविट कार्ड, यूपी आई, रीडेम कोड तो आज जानते हैं, रीडेम कोड प्राप्त कैसे करें और readm code से purchase कैसे करें readm code प्राप्त करने के लिए आपको phone pay, google pay, emojone account, etc. की जोरत होती है तो आज जानते हैं phone pay के माध्यम से कि हम readm code कैसे प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको phone pay open करना होगा open करने के बाद she all आपको दिखाये दे रहा होगा she all पे click करने के बाद आपको play store दिखाये देगा जिस पर आप click करने के बाद आप जितना भी amount का readm code प्राप्त करना चाहते हैं amount डालें, then buy करने के बाद आपका readm code आपकी history में चला जाएगा आप हिस्ट्री में जाकर अपने रीडम कोड को कॉपी कर यूज कर सकते हैं थेंक यू, थेंक यू सो मच